Hi friends, welcome to our channel A S study time. West Bengal Lakshmi Bhandar scheme, ये अभी आप लोग सुने ही होंगे इस स्कीम के बारे में। एक बहुत इंपॉर्टेंट स्कीम है जो कि West Bengal government female heads औरतों को दे रही हैं, जो कि घर में हेड हैं फीमेल जो औरतें उनको दी जा रही है पाँच सौ हज़ार रुपये करके, जो कि उनको थोड़े इनकम में सपोर्ट करने के लिए दी जा रही है। तो ये कैसे फिलअप होगा, इसके लिए क्या डॉक्यूमेंट्स लगेगा, इन सारी चीज़ों को इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप तमाम लोगों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन के बटन को भी प्रेस कर लें। वीडियो स्टार्ट करते हैं। वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट ने ये जो स्कीम लॉन्च की है, Westbengal lakshmi Bhandar scheme, ये एक ऐसा स्कीम है जिससे जो फीमेल्स हैं, जो औरतें हैं घरों में, उनको एक बेसिक सपोर्ट देने के लिए, एक बेसिक इनकम सपोर्ट देने के लिए ये स्कीम लाया गया है। इस स्कीम के ज़रिया वो औरतें जो कि जनरल कैटेगरी से बिलोंग करती हैं, उनको पाँच सौ रुपये हर महीने दिए जाएंगे, यानी सालाना एक साल में उनको छः हज़ार रुपये मिलेंगे। और वो औरतें जो कि एससी या एसटी कैटेगरी से बिलोंग करती हैं, उन औरतों को हर महीने हज़ार रुपये करके दिया जाएगा, यानी साल में उनको बारह हज़ार रुपये दिए जाएंगे, ताकि उनका जो अपना थोड़ा सा एक इनकम हो सके, उनको थोड़ा सपोर्ट मिल सके कि वो अपने जो ज़रूरत है उसको पूरा कर सके। लगभग टेन टू ट्वेंटी परसेंट जो मंथली एक्सपेंडिचर है एक वुमेन अपने इस पैसे से पूरा कर सकती है। तो गवर्नमेंट का मकसद यही है कि ये पैसा जो बेसिक इनकम है इसके तौर पर इस्तेमाल किया जाए। ये पैसा डायरेक्टली बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा जो भी इस स्कीम के अंदर आएंगी। अब बात करते हैं कि इस स्कीम को, इसमें फॉर्म फिलअप कैसे होगा, फॉर्म फिलअप करने के लिए क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे और फॉर्म फिलअप कब से होगा। जो भी सिटीजन्स अप्लाई कर रहे हैं और अप्लाई करना चाहते हैं, जो भी औरतें इस स्कीम में, तो इसके लिए एक द्वारका सरकार कैंपस जो कि स्टेट में जगह-जगह पे लग रहा है, यही द्वारका सरकार कैंपस में एप्लीकेशन जो है वो एक्सेप्ट किया जाएगा। एप्लीकेशन आप जमा कर सकते हैं वहाँ जा कर के 16 अगस्त से लेकर के 15 सितंबर तक, 16 अगस्त 2021 से 15 सितंबर 2021 तक एप्लीकेशंस लिया जाएगा। आप अगर चाहते हैं कि आप भी ये लक्ष्मी भंडार स्कीम के लिए को फिलअप करें और ये स्कीम से आप फ़ायदा उठाएं, तो आप द्वारका सरकार कैंपस जो है वहाँ से वहाँ जा कर के जमा कर सकते हैं। अगर आपका लक्ष्मी भंडार कार्ड जो है वो 20 अक्टूबर 2021 को आ जाता है, तब आपको सितंबर का भी पैसा दिया जाएगा।
असल में ये अगर हो जाता है आपका तो आपको सितंबर से ही पैसा जोड़ करके दे दिया जाएगा। अगर आप एस सी एस टी से हैं तो हज़ार रुपये करके, और अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं तो पाँच सौ रुपये करके। अब बात करते हैं कि इसमें ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स क्या-क्या लगेंगे। तो इसमें आपका आधार कार्ड, अगर आपके पास आपका कास्ट सर्टिफिकेट है तो आप कास्ट सर्टिफिकेट दे सकते हैं। जिनके पास कास्ट सर्टिफिकेट नहीं है उनका कास्ट सर्टिफिकेट नहीं लगेगा। इसके बाद राशन कार्ड, आपको एक रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट देना होगा। आप जहाँ रहते हैं वहाँ पंचायत या फिर म्युनिसिपल कॉरपोरेशन जो है वहाँ से जो रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट मिलते हैं आपको वो देना होगा। आपको अपना एज प्रूफ देना होगा, जैसे कि वोटर आईडी कार्ड, ये एक एज प्रूफ के तौर पे काम करता है, ठीक है। ड्राइविंग लाइसेंस, ये सब भी एज प्रूफ के तौर पे, जिसमें आपका एज, डेट, डे, मंथ सब चीज़ लिखा होगा। आपको अपना बैंक अकाउंट डिटेल्स देना होगा और पासपोर्ट साइज़ एक फ़ोटो भी देना होगा और एक मोबाइल नंबर देना होगा। तो ये है डॉक्यूमेंट्स जो कि आपको स्वास्थ्य lakshmi Bhandar scheme के लिए ज़रूरी है। आपके पास अगर ये सारे डॉक्यूमेंट्स हैं तो आप आसानी से इसको अप्लाई कर सकते हैं। अब चलिए हम लोग देखते हैं कि इस फॉर्म को कैसे फिलअप किया जाएगा स्टेप बाय स्टेप। तो गाइज़ यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं यही फॉर्म है, Application form, जो कि क्या है, government of West Bengal lakshmi Bhandar scheme application form, ठीक है। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि कलर्ड पासपोर्ट साइज़ फ़ोटोग्राफ आपको लगाना है, यानी आपको यहाँ पे एक पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो जो कि कलरफुल हो, एक ऐसा पासपोर्ट, पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो यहाँ पे चिपकाना होगा, ठीक है। इसके बाद हम लोग फॉर्म को देख लेते हैं कि इसको फिलअप कैसे करना है आपको जमा करने के लिए। तो सबसे पहले यहाँ पे लिखा है एप्लीकेशन आईडी। ये एप्लीकेशन आईडी जब आपका कंप्लीट हो जाएगा तब आपको दिया जाएगा। यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है। इसके बाद जो दिया हुआ है वहाँ से आपको फिलअप करना है, जैसे कि पर्सनल डिटेल्स। पर्सनल डिटेल्स में यहाँ लिखा हुआ है द्वारे सरकार रजिस्ट्रेशन नंबर। तो ये जो द्वारे सरकार रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पे लिखा हुआ है, इसमें भी आपको कुछ नहीं करना है। आप जब एप्लीकेशन जमा करने के लिए जाएंगे तो वो जो कैंप लगा होगा वह, वहीं से आपको द्वारे सरकार रजिस्ट्रेशन नंबर दे दिया जाएगा। इसके बाद देख, देखिए कि यहाँ लिखा है स्वास्थ्य साथी कार्ड नंबर, यानी आपके पास स्वास्थ्य ख-, साथी कार्ड जो कि कुछ वक्त पहले ही बनकर आया है, मैक्सिमम लोगों को मिल चुका है, वो कार्ड का जो नंबर है वो नंबर आपको यहाँ पे लिखना है। और उसके नीचे लिखा है आधार नंबर, यानी उसके नीचे जो कॉलम है उसमें आपको आधार कार्ड में जो नंबर है बारह डिजिट का वो नंबर लिखना है।
इसके बाद यहाँ पे नेम लिखना है, बेनिफिशरी नेम, यानी जो फ़ायदा उठाना चाहते हैं, जो जिनका फिल कर रहे हैं उनका नेम लिखना है यहाँ पे। और नेम यहाँ पे फर्स्ट नेम आपको लिखना है, यहाँ पे उनका मिडल नेम अगर है तो लिखना है और नहीं है तो कोई बात नहीं, यहाँ पे लास्ट नेम है, लास्ट नेम लिखना है। इसके बाद देखें तो यहाँ पे मोबाइल नंबर आपको लिखना है, एक ऐसा मोबाइल नंबर जो कि आप इसके लिए यूज़ कर रहे हैं और हर वक्त ऑन भी हो। ईमेल आईडी अगर आपके पास है तो आप दे सकते हैं, अदरवाइज़ अगर नहीं है तो नहीं भी देंगे तो चलेगा। यहाँ जेंडर में सिर्फ फीमेल है क्योंकि ये एक ऐसा स्कीम है जो कि सिर्फ फीमेल्स के लिए है, तो यहाँ पे आपको कुछ भी नहीं करना है। इसके बाद यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ लिखना है, आपका जो भी डेट ऑफ बर्थ होगा, डे, कौन सा दिन, कौन सा महीना और कौन सा तारीख, ये लिखना है। और आपको कितना ईयर हो रहा है, कितना साल हो रहा है, ये कैलकुलेट करना है एज ऑन फर्स्ट जनवरी 2021, यानी 1 जनवरी 2021 में आपका उम्र, आपका एज कितना हो रहा है, कितना साल हो रहा है, यहाँ पे आपको काउंट करके लिखना है। इसके बाद नेक्स्ट कॉलम में है फादर्स नेम, यहाँ पे फादर्स नेम दिया है, यहाँ पे आपको फादर्स नेम लिखना है, फर्स्ट नेम, मिडल नेम और लास्ट नेम। अगर मिडल नेम है तो लिखना है, नहीं है तो कोई बात नहीं। इसके नीचे आपको मदर्स नेम लिखना है, जो बेनिफिशरी है उसकी माँ का नाम लिखना है यहाँ पे। इसके बाद नेक्स्ट कॉलम में स्पाउस नेम अगर है तो, नहीं है तो कोई बात नहीं, नहीं लिखना है, सिर्फ फादर नेम और मदर नेम लिखना है। इसके बाद यहाँ पे देखिए, यहाँ पे कास्ट लिखना है कि कौन से कास्ट से आप बिलोंग करते हैं, एस सी, एस टी या कोई अदर कास्ट, जैसे कि ओ बी सी, कौन से कास्ट से बिलोंग करते हैं। अगर आप किसी कास्ट से बिलोंग करते हैं, एस सी या एस टी से, अगर एस सी से बिलोंग करते हैं तो एस सी के बगल में एस सी पे टिक कर दीजिएगा, अगर एस टी से है तो एस टी पे टिक करना है, या अदर्स आपका कोई कास्ट है तो आपको उस पर टिक करना है, ठीक है। और अगर आप किसी कास्ट से बिलोंग करते हैं, एस सी, एस टी या ओ बी सी या कोई भी कास्ट से अगर आप बिलोंग करते हैं तो यहाँ पे आपको उस कार्ड का नंबर देना होगा, ठीक है। उसके बाद मार्शल स्टेटस, यानी आप क्या हैं, मैरिड हैं, अनमैरिड हैं या वीडो हैं, मतलब विधवा हो चुकी हैं आप, या फिर सेपरेटेड अलग रहती हैं। तो आपको ये चार ऑप्शंस दिए गए हैं, यहाँ पे चारों में से आप जो भी हैं उस पर आपको टिक करना है। अगर आप शादीशुदा है तो आपको मैरिड पे टिक करना है, शादीशुदा नहीं है तो अनमैरिड पे, अगर आप विधवा है तो विडो पे, और अगर आप अलग रहती हैं तो सेपरेटेड पे, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे कॉन्टैक्ट्स डिटेल्स लिखने हैं।
जैसे कि हमारा स्टेट, ये सिर्फ वेस्ट बंगाल स्टेट के लिए ही एलिजिबल है, यहीं के सिर्फ सिटीजन्स इसको फिल कर सकते हैं। यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट लिखना है, आपका जो भी डिस्ट्रिक्ट है, नॉर्थ 24 परगना, साउथ 24 परगना, जो भी है आपको वो लिखना है। आपका पुलिस स्टेशन क्या पड़ता है वो आपको लिखना है। यहाँ पे ब्लॉक या म्युनिसिपैलिटी या कॉरपोरेशन, आप कहाँ रहते हैं, किसी ब्लॉक पे, म्युनिसिपैलिटी में या कॉरपोरेशन में, तो आपको अपना ये डिटेल लिखना है। उसके बाद जीपी या वार्ड नंबर, अगर आपका वार्ड नंबर है तो आप लिख सकते हैं, जैसे लाइक वार्ड नंबर 21, ठीक है। विलेज, टाउन, सिटी, तो यहाँ पे आपको अगर आपका विलेज में पड़ता है एरिया तो आपको विलेज नेम लिखना है। लाइक ये यहाँ मल्लिकपुर एक विलेज है तो यहाँ पे आप मल्लिकपुर लिख लेंगे, ठीक है। हाउस या प्रेमिसेस नंबर, प्रेमिस नंबर, अगर आपका कोई रूम नंबर, हाउस नंबर है तो आप वो भी लिख सकते हैं, ठीक है। ये कोई कंपलसरी नहीं है, अगर है तो लिख ले, नहीं है तो कोई बात नहीं। पोस्ट ऑफिस ज़रूरी है लिखना आपको, आपका post office, near post office क्या पड़ता है आपको लिखना है यहाँ पे। पिन कोड, आप जिस एरिया में रहते हैं वहाँ का पिन कोड कितना है ये लिखना है। तो ये हो गया हमारा कॉन्टैक्ट डिटेल्स, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे ध्यान से देखें, यहाँ लिखना क्या है, यहाँ पूछा गया आपसे number of years dwelling in West Bengal, यानी कि आप कितने साल से वेस्ट बंगाल में हैं, ठीक है। तो वो आपको यहाँ पे लिखना है कितने साल से आप वेस्ट बंगाल में हैं। उसके बाद नेक्स्ट है बैंक अकाउंट डिटेल्स, इसको बहुत ही ध्यान से फिलअप करना है। यहाँ पे बैंक नेम लिखना है, आपका कोई भी बैंक हो सकता है, bank of Baroda, central bank of India, कोई भी बैंक हो सकता है। आप उस बैंक का नेम लिखिएगा सबसे पहले। उसके बाद उसका जो ब्रांच है वो कहाँ पे है उसका नेम लिखना है, ब्रांच का नेम क्या है वो नेम लिखना है। उसके बाद आपको बैंक अकाउंट नंबर लिखना है, जो भी अकाउंट नंबर है आपका उसको ध्यान से लिखना है, और आईएफएससी कोड लिखना। आईएफएससी कोड लिखते वक्त ध्यान रखें, अभी जब बैंक एक दूसरे से, अ, जुड़ रहे हैं तो बहुत सारे ऐसे बैंक्स हैं जिनका आईएफएससी कोड चेंज हो रहा है। जैसे कि पहले इलाहाबाद उसका आईएफएससी कोड कुछ और था, बट अब वो इंडियन बैंक बन चुका है और अब उसका आईएफएससी कोड कुछ और है। तो आप अपने जो बैंक है उसका जो करंट आईएफएससी कोड है अभी जो अपडेट हो चुका है, आप वही आईएफएससी कोड लिखें, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे देखें हम लोग तो यहाँ पे इनक्लोजर लिस्ट यानी self attested copy. Self attested का मतलब होता है कि आपको क्या करना है, वो जो ज़ेरॉक्स पेज होगा उसके नीचे साइन कर देना है, सेल्फ अटेस्टेड, खुद से साइन करना है, ठीक है। अच्छा, आपको क्या-क्या चीज़ चाहिए ज़रूरत मतलब इस फॉर्म में फिल करके देना है, आप जो जो दे रहे हैं उसमें आपको टिक भी करना है। जैसे कि आप कलर्ड पासपोर्ट साइज़ फ़ोटोग्राफ जो कि फॉर्म पे आप लगाए हैं तो आपको उस पर टिक कर देना है। उसके बाद कॉपी ऑफ स्वास्थ्य साथी कार्ड, तो आप स्वास्थ्य साथी कार्ड का भी ज़ेरॉक्स देंगे तो इसलिए आपको उस पर भी टिक कर देना है। कॉपी ऑफ आधार कार्ड, आपको आधार कार्ड देना है, उस पर भी टिक करना होगा। अगर आप एस सी या एस टी किसी कास्ट से बिलोंग करते हैं तो आपके पास कास्ट सर्टिफिकेट है तो आपको यहाँ पे कास्ट सर्टिफिकेट का ज़ेरॉक्स कॉपी देना है। कॉपी ऑफ बैंक पासबुक, आप बैंक पासबुक अगर आपके पास होना तो कंपलसरी एकदम चाहिए, होगा ही तभी आपको पैसे मिलेंगे, तो उसका फर्स्ट पेज का आपको ज़ेरॉक्स देना है या फिर आप कैंसिल चेक भी दे सकते हैं, ठीक है। अदर्स प्लीज़ स्पेसिफाई, जो भी आप दे रहे हैं आपको उस पर टिक कर देना होगा कि आप ये ये चीज़ इस फॉर्म के साथ जमा कर रहे हैं। तो यही है लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट्स जो कि आपको इस फॉर्म के साथ जमा करने हैं। इसके बाद यहाँ पे डिक्लेरेशन है। डिक्लेरेशन में लिखा हुआ है that I am a resident of West Bengal, यानी मैं वेस्ट बंगाल का रहने वाला हूँ। That I do not earn any monthly remuneration remuneration या pension from any regular government job. इसका मतलब यही है कि मुझे कोई भी इनकम, मंथली इनकम नहीं मिल पाता या पेंशन नहीं मिल पाता कोई गवर्नमेंट जॉब से, रेगुलर गवर्नमेंट जॉब है ही नहीं मेरा, इसीलिए, ठीक है। That all the information and documents submitted by me are correct to the best of my knowledge, और जो भी डॉक्यूमेंट मैं जमा दे रहा दे रही हूँ वो क्या है, मेरे मतलब पूरे होशोहवास में वो क्या है, सही है, मेरे नॉलेज में वो सही है, ठीक है। In case any of the information या document is found to be false, अगर ऐसा है कि आपका कोई डॉक्यूमेंट गलत होता है, penal action shall be taken against me and the benefit will be terminated. अगर आप कुछ फॉल्स जमा करते हैं तो आपके ख़िलाफ़ पैनल एक्शन भी लिया जा सकता है और आपका जो फॉर्म है उसको रिजेक्ट भी किया जा सकता है, यानी आपको कोई बेनिफिट नहीं मिलेगा, ठीक है। तो ये क्या है, आप ये उनके लिए है जो कि फॉल्स डॉक्यूमेंट्स जमा देते हैं, ठीक है। आपको अपना सही डॉक्यूमेंट्स जो कि यहाँ पे बताया गया है आपको उसको जमा देना है। इसके बाद यहाँ पे है डेट, आप जिस डेट पे जमा देंगे आपको वो डेट यहाँ पे मेंशन कर देना है। और यहाँ पे signature of the applicant, जो भी बेनिफिशियरी इस फॉर्म को फिलअप कर रहे हैं, ठीक है, वो यहाँ पे उनका सिग्नेचर चाहिए, ठीक है। आप अगर थंब देते हैं तो थंब भी लगा सकते हैं, बट सिग्नेचर करेंगे तो आपके लिए ज़्यादा बेनिफिट होगा। इसके बाद यहाँ पे एक्नॉलेजमेंट है। ये एक्नॉलेजमेंट में क्या है, to be perforated and handed over to the beneficiary. ये एक्नॉलेजमेंट जो आप जमा करेंगे जब, तो ये आपको फाड़ करके दे दिया जाएगा। यहाँ पे भी यही लिखा हुआ है आई, आई के बाद यहाँ पे आपको जो बेनिफिशियरी जिसके नाम से फॉर्म फिलअप हो रहा है यहाँ पे उनका नेम लिखना है, डॉटर या वाइफ ऑफ, या, या तो यहाँ पे उनके हस्बैंड का नेम लिखना है इस कॉलम में, या तो फिर उनके फादर का नेम लिखना है यहाँ पे। Have submitted Lakshmi Bhandar application on, और जिस डेट पे आप जमा कर रहे हैं उस डेट को भी यहाँ पे लिखना है। एज़ फॉर एग्जांपल आप 17 अगस्त 2021 में जमा कर रहे हैं तो आपको यहाँ पे लिखना होगा। माय मोबाइल नंबर, ये आपको यहाँ पे मोबाइल नंबर लिखना है, ठीक है। स्वास्थ्य साथी कार्ड नंबर लिखना है आपको, और यहाँ पे आधार कार्ड नंबर लिखना है, ठीक है। और यहाँ पे रिसीव्ड ऑन, ये कब रिसीव हुआ है, तो ये सब वो जब आप जमा करेंगे तो ये आपको वहाँ पे लिख करके दे दिया जाएगा और जो आपका जमा लेंगी या लेंगे वो यहाँ पे अपना सिग्नेचर भी सील के साथ कर देंगे। तो ये था पूरा फुल प्रोसेस जिसके ज़रिए आप इस कार्ड को आसानी से फ़िलअप कर सकते हैं। ये कार्ड फिलअप होना 16 अगस्त से शुरू हो जाएगा। आपको इसका एक प्रिंट आउट निकालना है और प्रिंट आउट निकालने के बाद इसको ऑफलाइन में फ़िलअप करना है और फ़िलअप करने के बाद जो कैंप लगेंगे द्वारा सरकार कैंप, उस कैंप में जा कर के ये फॉर्म के साथ जो डॉक्यूमेंट्स बताए हैं मैंने इस वीडियो में, वो सारे डॉक्यूमेंट्स और यहाँ पे list of documents already given भी है, तो ये डॉक्यूमेंट्स आपको इसके साथ अटैच करनी है और अटैच करके आपको जमा दे देना है। इस वीडियो में एक और बात कहूँगी, अगर आपके पास स्वास्थ्य साथी कार्ड नहीं है तो आप इस फॉर्म को कैसे फिलअप कर सकते हैं, इसकी जानकारी के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि नेक्स्ट वीडियो आपको वही मिलने वाला है। ummeed karte hai कि आपको ये वीडियो बहुत हेल्पफुल लगा होगा, इससे आपको बहुत सारा नॉलेज मिला होगा कि आप किस तरीके से इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। वीडियो अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ इसको लाइक करिए और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thanks for watching.